आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो यहाँ पे देखिए सब्सक्राइब का लाल बटन है, ज़रूर प्रेस कर दें और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे। आज जो एक ऐसे स्टॉक, एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करेंगे आ, जो मात्र अट्ठारह रुपये पैंसठ पैसे का है। बीएसई पे आज, यानी आज तो अठारह मई है, आज शनिवार है, मार्केट बंद है। और जो इसका लास्ट ट्रेडेड प्राइस था बीएसई पे सत्रह मई 2019 को अठारह पैंसठ, और लो बनाया था चौदह पचपन और हाई इसका साल का था सैंतीस रुपये दस पैसे। पहले मैं इसके बारे में कुछ बेसिक चीज़ें दो लाइन में बता देना चाहता हूँ, लेकिन अगर आपको इसमें इंटरेस्ट है तो आप ज़रूर इसकी वेबसाइट पे विजिट कीजिए। Morepen is a well known pharma company having well equipped research and development center and is all set to seize the generic revolution in pharma industry. Generic medicines बनाती by filling multiple DMFS and COS for new active pharmaceutical ingredients. This is a highly focused on dynamic business model that allows Morepen to optimize its core competencies and also allows focus on products that have synergies with respect to the company's current chemistry skills. इनका अपना खुद का रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर है और कई इनके प्लांट्स हैं जहाँ पे इनकी फैक्ट्रीज़ है और इनको यूएस एफडीए से कई प्रोडक्ट के पेटेंट भी मिले हुए हैं और 50 साइंस हैं और नॉट ओनली इन इंडिया बल्कि इनका 50 से ज़्यादा देशों में इनका कारोबार है वर्ल्ड वाइड और ज़बरदस्त मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। तो कुछ प्रोडक्ट्स इनके मैं बताऊंगा, हम लोग जानना चाहेंगे, फिर उसके बाद हम लोग बेसिक डेटा देखेंगे कि क्या हो सकता है। Product range of the company, हालांकि बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं लेकिन ब्रीफ में थोड़ा सा बता दूं आपको जानना बहुत ज़रूरी है। Active pharmaceutical ingredients loratadine, desloratadine, atorvastatin, sorry मैं पढ़ने में ज़रा माफ़ी चाहूँगा, क्रिस्टलाइन, और हम सीधे स्किप करेंगे। इंटरमीडिएट्स में montelukast, atorvastatin, finished dosage tablets, total 121 tablets are being manufactured by the company such as Acarbose tablets 25, Acifix, Frutips, Alfaz, Aspirins tablets, Claridyne, Exceed, folic acid 5, Gastropen, Orvastin, paracetamol. तो बहुत सारी मेडिसिन से आप हो सकता है परिचित भी हो, डेली यूज़ भी करते हो। तो ज़बरदस्त कंपनी है। इसके बारे में जब मैंने पूरा पढ़ा तो बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि ऐसे इसमें पोटेंशियल। लेकिन मैं ये एक बात कहना चाहूँगा कि पिछले कई सालों से, चार पाँच सालों से जो फार्मा कंपनियों का जो हाल है जो रिटर्न अपने निवेशकों को नहीं दे पा रही, उसका रीज़न है क्योंकि इन पे जो है डिपेंडेंसी पूरी तरह F U S F D A पे होता है, जिन कंपनियों का पूरा इंटरनेशनल मार्केट पे जिनका सप्लाई है, तो इस वजह से इन पे बहुत ज़्यादा दबाव था। लेकिन आने वाले समय में हो सकता है धीरे धीरे इन पे काले जो बादल हैं वो छटते रहेंगे और वर्ल्ड वाइड इनका व्यापार अच्छा हो जाएगा। तो फार्मा की कंपनियाँ इसलिए चलेंगी क्योंकि जिस प्रकार से हेल्थ को लेके लोग कॉन्शियस हैं और मेडिसिन पे टोटल निर्भरता लोगों की बढ़ती जा रही है, तो आने वाले समय में फार्मा आपको अच्छा रिटर्न्स भी दे सकते हैं। तो देखना पड़ेगा कि आपको किस प्रकार का कौन सी कंपनी पे के शेयर्स लेने चाहिए। तो एक ये छोटी सी कंपनी मुझे लगी, microcap कंपनी है, लेकिन इसके बढ़िया प्रोडक्ट्स हैं और काफ़ी मैनेजमेंट अच्छा है। तो आप भी इसकी वेबसाइट पे देखिए, विजिट भी कर सकते हैं और जाने लेने से पहले और लंबे समय के लिए पाँच से दस साल, पंद्रह साल, बीस साल अगर आपका इतना टारगेट है, फार्मा में आप निवेश करना चाहते हैं, तो ये एक कंपनी भी है, इसको भी कंसीडर किया जा सकता है। आइए हम इसके अभी हाल ही के जो फाइनेंशियल रिजल्ट्स हैं वो देख लेते हैं। देखिए, दिसंबर 18 से मार्च 18, सॉरी दिसंबर 18 से मार्च 19 के जो क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं, नेट सेल्स जहां 212 करोड़ थी दिसंबर 18 में, वहीं 218 करोड़ हो गई, 3.09% की अपसाइड है। और वहीं पे नेट प्रॉफिट में अगर हम सीधे आते हैं तो यहाँ पे 17% के आसपास की जंप है और नेट प्रॉफिट मार्जिन में, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी यहाँ दो दशमलव ज़ीरो वन परसेंट की अपसाइड है, जो कि इनके क्वार्टर के रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। अब हम एनुअल भी देख लेते हैं, year on year. Year on year में भी हम देखते हैं तो जहां मार्च 18 में 171 थी, वहीं मार्च 19 में हो गई 218 करोड़ की, यानी 27% के आसपास के जो है अपसाइड है नेट सेल्स में। वहीं पे नेट प्रॉफिट में भी देखिए 54.08% की अपसाइड ज़बरदस्त है और ओपीएम भी यहाँ पे बराबर ही है, करीब थोड़ी सी डाउन साइड है 0.47 के परसेंट, जो कि ठीक है। तो ईयर ऑन ईयर भी इनके रिजल्ट्स अच्छे हैं, लेकिन क्वार्टर के भी और भी बेहतरीन रिजल्ट्स आए हुए हैं। और एक एवरेज क्वालिटी कंपनी है, सेल्स ग्रोथ है 16.38% की, EBIT growth है 94.69% की, एप्टा ग्रोथ ज़बरदस्त काफ़ी अट्रैक्टिव है। और इसका इसकी जो आरओसी है 7.53% की है, आरओई है 12.25% की। और पीयर कंपनीज में देखिए तो ये यहाँ पे पाँचवें नंबर पे दिख रही है Morepen laboratories. अभी एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे दिखा रहा है, अगर आपको लेना हो तो देखिए 18 से तो अभी तो 18 प्राइस पे है, तो अभी फेयर वैल्यूएशन पे आ चुका है। अगर आपको लगता है कि फार्मा में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, अब सही समय है लंबे समय के लिए, तो ऑब्वियसली अगर और गिरावट पर मिलता है तो और अच्छी बात है किसी कारणवश, तो आप ज़रूर इस पर अपने फाइनेंशियल से फाइनेंशियल एडवाइज़र से मशवरा करके ले सकते हैं।
और फाइनेंशियल ट्रेंड अभी इसके पॉजिटिव हैं। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे देखिए प्रमोटर्स के पास 34.54% की होल्डिंग है और कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। एफ I I जिसमें सेवन एफ I I's हैं, म्यूचुअल फंड ज़ीरो हैं और इंडिविजुअल्स हैं, उन्होंने ज़बरदस्त खरीदारी कर रखी है, 40.49% के यहाँ पे होल्डिंग है। डिविडेंड पे नहीं किया है इसने पिछले कई सालों से, तो डिविडेंड पे करने का देखिए कई रीज़न होता है। डिविडेंड क्या होता है, यहाँ पे microcap एट आठ सौ अड़तीस करोड़ की कंपनी है, microcap कंपनी, और अपनी इंडस्ट्री में 53 नंबर पे है। तो डिविडेंड का ये मेन मकसद ये होता है कि कुछ कंपनियां क्या होती हैं कि अपने निवेशकों के साथ शेयर करती हैं, जो लाभांश होता है कंपनी का, जो प्रॉफिट होता है। कुछ कंपनियां नहीं करती, उसका ये रीज़न भी हो सकता है कि वो अपने एक्सपेंशन में जो नेट प्रॉफिट आता है उसको वो डालती हैं और चाहती हैं कंपनी की और ग्रोथ हो। अब आप जैसे गूगल भी आप देख सकते हैं, तो गूगल यहाँ तो लिस्टेड नहीं है, लेकिन अगर आप चाहेंगे तो बाहर आप कभी रिसर्च करिएगा तो गूगल भी अपने निवेशकों को कभी डिविडेंड पे नहीं करती। उनका ऐसा मानना है कि हम अपने, अपनी कंपनी इंफ्रास्ट्रक्चर में ही जो पैसा डालते हैं तो आपको जो है प्रीमियम जो इसका स्टॉक प्राइस है वो बढ़ता जाएगा और हम डिविडेंड नहीं देंगे। तो इस वजह से कुछ कंपनियां, microcap कंपनियां डिविडेंड नहीं देती। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो कंपनी ख़राब है, वो अपने एक्सपेंशन में सारा फंड डालती है। एनीवेज भविष्य में दे भी सकती है, कुछ कहा नहीं जा सकता। तो ये रहा दोस्तों, आज मैं बताना चाह रहा था आपको Morepen laboratories limited. और ऐसा नहीं है, काफ़ी बड़े-बड़े प्राइस की भी दिग्गज कंपनियां जैसे डॉक्टर रेड्डी लैब्स, ल्यूपिन हो गए, मर्क हो गए, sun pharma हो गए, तो बहुत सारी कंपनियां हैं। उनमें देखना होगा कि कौन सी कंपनी बेहतर है। अगर आप छोटी कंपनी में जाना, छोटी प्राइस की कंपनी में जाना चाह रहे हैं, microcap कंपनी में जाना चाह रहे हैं, तो उसमें दबाव भी रहता है, गिरावट में थोड़ा सा उन पर ज़्यादा प्रेशर पड़ता है। तो इस वजह से आप अपनी सूझबूझ के हिसाब से, आप अपनी खुद की स्टडी करते हुए, आप वेबसाइट पर जाते हुए आप ज़रूर इस स्टॉक के बारे में, इस कंपनी के बारे में जान सकते हैं। मैं बस एक इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा था, आपका ध्यान आकर्षित करना चाह रहा था। तो आप बने रहिए हमारे साथ कुछ नए स्टॉक्स के लिए, जल्दी आपसे मिलेंगे। Thank you for watching this video.